हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल ट्रिपल सी wifi study पर। तो आप सभी के लिए क्लास रेडी है और आज की इस क्लास में 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दें, अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.cccwifistudy.com पर विजिट करें। यहां पर आपको ढेर सारे ऑनलाइन मॉक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश में मिल जाएंगे। साथ ही साथ यहां से आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर और उसके पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहां से आप विजिट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है और आपको बताना है आईएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है। आईएसपी का पूरा नाम आपको बताना है। ऑप्शन में है internet service provider, international service provider, internet service post या फिर नन ऑफ these. ISP का फुल फॉर्म बताना है सभी बच्चों को, और जो भी बच्चे क्लास में आ चुके हैं आप सभी क्लास को शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर सकें। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा internet service provider, option number A correct होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड में पूछा है आईएमएपी का फुल फॉर्म क्या होता है। आईएमएपी का पूरा नाम आपको बताना है। तो यहाँ पर हो जाएगा option number first, internet message access protocol होता है आईएमएपी का पूरा नाम। इसको ध्यान रखते हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है आईआरसीटीसी ने किस कंपनी के साथ मिलकर इंटरनेट टिकट प्रणाली शुरू की। आईआरसीटी ने आईआरसीटीसी ने किस कंपनी के साथ मिलकर इंटरनेट टिकट प्रणाली शुरू की। ये क्वेश्चन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब है ऑप्शन पहला क्रिश। इसको ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा है इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया। आपको सही जवाब करना है यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना है यहाँ पर हो जाएगा सी ऑप्शन जे एस किल्वी ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर के मेमोरी में डाले गए कार्य को कौन प्रदर्शित करता है। कंप्यूटर के मेमोरी में डाले गए कार्य को कौन प्रदर्शित मीन्स डिस्प्ले करता है। रोम, रैम, मॉनिटर या फिर प्रिंटर। यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? Option number C, monitor. Computer के मेमोरी में डाले गए कार्य को कौन प्रदर्शित करता है? मॉनिटर डिस्प्ले करता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर हो जाएगा आपका सी करेक्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपको बताना है और यहाँ पर आपसे पूछा है एनआईआईटी का पूरा नाम क्या होता है। एनआईआईटी का फुल फॉर्म आपको बताना है।
तो यहाँ पर कौन सा राइट आंसर होगा? ऑप्शन पहला ही सही है, National Institute of Information Technology, option number first is right. QR code किस कंपनी ने बनाया? डेंसोवैब, एनपीसीआई, आईबीएम या सीडैक ने? अब आपको बताना है क्यूआर कोड किस कंपनी ने डेवलप किया है, किस कंपनी ने बनाया। तो क्यूआर कोड बनाया है डेंसोवैब ने, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन पूछा है फायरफॉक्स क्या है? Search engine, web browser, instant messaging या नन ऑफ these. इसमें से आपको बताना है फायरफॉक्स क्या है। तो फायरफॉक्स एक वेब ब्राउजर प्रोग्राम है, ऑप्शन बी आपका राइट होगा यहाँ पर, वेब ब्राउजर प्रोग्राम है। अगला क्वेश्चन देखिए, ओटीपी को फिर से भेजने के लिए कितनी बार अनुरोध किया जा सकता है? और ये भी क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ओटीपी को फिर से भेजने के लिए कितनी बार आप अनुरोध कर सकते हैं? यहाँ पर आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी फाइव, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। और अगला क्वेश्चन देखिए पूछा है वर्चुअल आईडी में कुल कितने डिजिट होते हैं? वर्चुअल आईडी मींस वीआईडी। आपने देखा होगा जो आधार कार्ड पर अब आपको एक वर्चुअल आईडी भी दी जाती है, एक आपकी वीआईडी भी दी जाती है। तो जो वर्चुअल आईडी होती है वो कितने डिजिट की होती है, आप सभी को जवाब करना है, ठीक है। वर्चुअल आईडी आपकी 16 डिजिट की होती है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 16। आधार नंबर होता है 12 डिजिट का, ठीक है। और जो अब आपको वीआईडी मिलती है यानी कि वर्चुअल आईडी मिलती है, तो वर्चुअल आईडी होती है आपकी 16 डिजिट की, ठीक है। वीआईडी आपको मिलती है 16 डिजिट की, इसको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर देखिए नेक्स्ट में पूछा है एटीएम कार्ड में सीवीवी नंबर कितने डिजिट का होता है? आपको बताना है एटीएम कार्ड में सीवीवी नंबर कितने डिजिट का होता है। इसमें से कौन सा आपका करेक्ट आंसर होगा? तो सीवीवी नंबर होता है तीन डिजिट का, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। और सीवीवी का फुल फॉर्म होता है कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू। और यहाँ पर आपसे पूछा है सीवीवी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आपको बताना है सीवीवी का फुल फॉर्म क्या होता है। और जैसा कि अभी हमने आपको बताया कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा, कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू। अगला क्वेश्चन पूछा है भीम ऐप का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आप सभी बच्चों को बताना है भीम ऐप का पूरा नाम क्या होता है, यानी कि फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। भीम ऐप का फुल फॉर्म क्या होता है बताइए। भारत इंटरफेस फॉर मनी, तो ऑप्शन पहला है यहाँ पे भारत इंटरफेस फॉर मनी होता है भीम ऐप का पूरा नाम। और यहाँ पर आपको बताना है आईएफएससी कोड का पूरा नाम क्या होता है, यानी कि आईएफएससी कोड का फुल फॉर्म क्या होता है, बताइए।
आईएफएससी कोड का फुल फॉर्म होता है Indian financial system code. Option पहला करेक्ट होगा, Indian financial system code. IP address में कितने भाग होते हैं, कितने पार्ट्स होते हैं? तो आईपी एड्रेस का मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। कितने भाग होते हैं आपको सही जवाब करना है। आईपी एड्रेस में चार पार्ट्स होते हैं, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हो जाएगा सी करेक्ट, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपको बताना है, असेंबली लैंग्वेज का आविष्कार किसने किया? असेंबली लैंग्वेज का आविष्कार किसने किया? राइट आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर 16 का सही जवाब क्या होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी कैथलीन बूथ, ठीक है, कैथलीन बूथ। नेक्स्ट क्वेश्चन बताना है, राइटर में टेम्पलेट का एक्सटेंशन क्या होता है? राइटर में टेम्पलेट का एक्सटेंशन आपको बताना है। तो यहाँ पर बताइए कौन सा राइट आंसर है, टेम्पलेट का एक्सटेंशन क्या होगा राइटर प्रोग्राम में? तो यहाँ पर हो जाएगा option B dot O T T हो जाएगा, इसको ध्यान रखना है, ठीक है, डॉट ओ टी टी हो जाएगा टेम्पलेट के लिए एक्सटेंशन। जब भी पूछें, राइटर में जो डिफॉल्ट एक्सटेंशन होता है वो डॉट ओ डी और टी होता है, ओपन डॉक्यूमेंट टेक्स्ट, लेकिन जब टेम्पलेट पूछेंगे तब आपको ओ टी टी बताना है। आरटीजीएस का पूरा नाम क्या होता है, आप सभी बच्चों को बताना है। आरटीजीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? आरटीजीएस का फुल फॉर्म होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है आपका, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट होता है आरटीजीएस का पूरा नाम। क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा है एनईएफटी का पूरा नाम क्या होता है? तो आपको बताना है एनईएफटी का फुल फॉर्म। इसका मतलब होगा national electronics funds transfer, option पहला यहाँ पे करेक्ट है, national electronic funds transfer. Question number 20 में पूछा है पॉकेट ऐप किसके द्वारा चलाया गया? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा option C pocket app ICICI के द्वारा चलाया गया। क्वेश्चन नंबर 21 में आपको बताना है माउस को पकड़कर खींचकर चलाने को ड्रैगिंग कहते हैं। माउस को पकड़कर आप जब खींचकर चलाते हैं, उसे खींचते हैं, तो उसी को ड्रैगिंग कहते हैं। क्या ये सही है? तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। जब आप माउस को पकड़कर खींचते हैं तो इसे ड्रैगिंग कहते हैं और जब छोड़ देते हैं तो इसे ड्रॉपिंग कहते हैं। तो ड्रैगिंग एंड ड्रॉपिंग का मतलब है किसी ऑब्जेक्ट को आपने माउस से पकड़कर खींचा और किसी जगह पर रख दिया, ठीक है, तो उसको कहते हैं ड्रैगिंग एंड ड्रॉपिंग। तो ड्रैगिंग मतलब माउस को पकड़कर जब खींचते हैं तो उसे ड्रैगिंग कहा जाता है। पेटीएम कब लॉन्च किया गया था? आपको राइट आंसर करना है, पेटीएम कब लॉन्च किया गया था।
तो यहाँ पर हो जाएगा अगस्त 2010 में, ऑप्शन बी करेक्ट है। और अगर आपसे पूछें पेटीएम के फाउंडर कौन है, तो विजय शिखर शर्मा है पेटीएम के फाउंडर। सभी फाउंडर्स नेम भी हमने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिए हैं और उसका लिंक, उस वीडियो का लिंक हम अपने टेलीग्राम चैनल पर भेज देंगे, जहां से आप लोग देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल की जो आईडी है वो है ट्रिपल सी वाईफाई स्टडी। आपको सर्च करना है ट्रिपल सी वाईफाई स्टडी और आप इस टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो सकते हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट मटेरियल होगा आप सभी के लिए वो सब हम इसी टेलीग्राम चैनल पर शेयर करेंगे, जहां से आप लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 में बताना है गूगल क्रोम में वर्तमान पेज को बुक मार्क करने के लिए हम डैश दबाते हैं। गूगल क्रोम में वर्तमान पेज को बुक मार्क करने के लिए आप क्या प्रेस करते हैं? तो गूगल क्रोम में वर्तमान पेज को बुक मार्क करने के लिए आपको कंट्रोल डी प्रेस करना होता है। ऑप्शन यहाँ पे पहला करेक्ट है, कंट्रोल डी। TCP/IP मॉडल में कितनी परतें होती हैं, मीन्स कितनी लेयर होती हैं? तो TCP/IP मॉडल में कुल कितनी लेयर होती हैं, आप सभी को जवाब करना है। राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन पहला, सॉरी ऑप्शन नंबर बी फोर होती हैं, है ना। TCP/IP मॉडल में कितनी लेयर होती हैं? चार लेयर होती हैं, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। SMTP द्वारा प्रयुक्त पोर्ट नंबर क्या है? SMTP simple mail transfer protocol द्वारा प्रयुक्त पोर्ट नंबर आपको बताना है। कौन सा होगा राइट आंसर? जल्दी से जवाब करना है सभी बच्चों को। और यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी 25 होता है पोर्ट नंबर। क्वेश्चन नंबर 26 में आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क का परीक्षण करने के लिए उपयोग किया जाता है। यहाँ पे क्या पूछा है? नेटवर्क का परीक्षण करने के लिए निम्न में से किसका इस्तेमाल किया जाता है? 26 में बताइए कौन सा राइट आंसर है। नेटवर्क का परीक्षण करने के लिए निम्न में से किसका इस्तेमाल होता है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पर पिंग, ठीक है, ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। और यहाँ पर आपको बताना है लिब्रे ऑफिस में कट कमांड किस मेनू में होती है, ठीक है। लिब्रे ऑफिस में जो कट की कमांड होती है वो कौन से मेनू में मिलती है आपको? फाइल में, एडिट में, व्यू में या नन ऑफ दीज. इसमें आपका कौन सा राइट आंसर होगा? और यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन बी एडिट मेनू में मिलता है। जो लिब्रे ऑफिस में कट कमांड होता है वो आपको एडिट मेनू में मिलेगा, जैसे कि लिब्रे ऑफिस राइटर में आ चुके हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें जो आपकी यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है, और जैसे ही आप यहाँ पर एडिट मेनू में आते हैं, एडिट के अंदर आपको ऑप्शन मिलता है कट का और कॉपी का। तो कट, कॉपी, रिपीट, रेडो और अंडो, ये सभी ऑप्शन, ये सभी कमांड आपको एडिट मेनू में मिलती हैं। अभी ये हाईलाइट नहीं है क्योंकि हमने यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा है। जैसे ही हम यहाँ पर कुछ लिखते हैं और इसके बाद में अब देखेंगे आप इसको, जैसे मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ एडिट मेनू में आए तो अब ये कट कॉपी के ऑप्शन आपको दिख रहे हैं और यहाँ से आप कट कर सकते हैं, मीन्स इसको यहाँ से कट करके किसी दूसरे स्थान पर भी पेस्ट कर सकते हैं। और जिन बच्चों ने लिब्रे ऑफिस के क्लास नहीं देखे हैं तो आप सभी को एक प्लेलिस्ट मिलेगा लिब्रे ऑफिस नाम से, आप उस प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। वहाँ पर ये सभी चीज़ें बहुत ही डिटेल में आपको समझाई गई हैं।
यहाँ पर क्या हो जाएगा, एडिट मेनू हो जाएगा आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर देखिए नेक्स्ट में पूछा है, हार्डवेयर एड्रेस को डैश के रूप में जाना जाता है। हार्डवेयर एड्रेस को किसके रूप में जाना जाता है? तो यहाँ पर बताइए कौन सा आपका राइट आंसर होगा। यहाँ पर आपका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? MAC address. Hardware address dash के रूप में जाना जाता है। हार्डवेयर जो एड्रेस होता है वो मैक एड्रेस के रूप में जाना जाता है, मींस मीडिया एक्सेस कंट्रोल इसका फुल फॉर्म होता है मैक एड्रेस का, और ये एक फिजिकल एड्रेस होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर देखिए 29 में मैक का अर्थ क्या होता है, मैक का फुल फॉर्म अब आपको बताना है। तो अभी हमने आपको बताया मीडिया एक्सेस कंट्रोल होता है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही है, मीडिया एक्सेस कंट्रोल। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा है क्या परिणाम होगा इक्वल सीलिंग 119,11। अगर आप सीलिंग 119,11 का रिजल्ट देखेंगे तो क्या आएगा, इसका रिजल्ट क्या होगा बताइए। इसका सही जवाब आप सभी को करना है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है 121। आप थोड़ा समझ लीजिए ये कैसे आया है, 121 कैसे इसका आंसर आया है। तो जब भी सीलिंग वाला फार्मूला दिया हो इसमें करना क्या है आपको, यहाँ 119 लिखा है पहली संख्या, दूसरी संख्या 11 दी है, आपको दूसरी संख्या से पहली संख्या को डिवाइड करना है, ठीक है। और इसके बाद यानी कि 119 यहाँ पे दिया है, इसके ऊपर अगर आप जाएंगे तो 120 होगा, और आपको वो संख्या देखनी है जो यहाँ पर दूसरी नंबर की जो संख्या दी है, जैसे कि 11 दिया है, इससे वो पूरी तरह से विभाजित हो जाए, बस वही संख्या आपका आंसर हो जाएगा। तो अभी अगर देखेंगे 119 11 से विभाजित नहीं हो रहा है, 120 भी 11 से विभाजित नहीं हो रहा है, लेकिन 121 11 से विभाजित हो रहा है। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, 121 हो जाएगा, यानी कि आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो 121 हो जाएगा। इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जब सीलिंग दिया होगा तब हमें ऊपर की तरफ देखना है, मीन्स 119 फिर 120 फिर 121। यही सेम फार्मूला फ्लोर में भी यूज होता है। फ्लोर जब भी आपसे पूछा जाएगा तो आपको नीचे की तरफ देखना है, फिर 119 के बाद 118, 117, 116 इस प्रकार से आपको देखनी है और वो संख्या निकाल के लानी है जो 11 से पूर्णतः विभाजित हो जाए, ठीक है। अब अगर इसी को आप एक्सेल में या फिर लिब्रे ऑफिस कैल्क में यूज करके देखते हैं तो क्या आंसर आने वाला है। चलिए हम एक बार प्रैक्टिकली भी आपको दिखा देते हैं। जैसे इसको हम कॉपी करते हैं, कॉपी करने के बाद अब आते हैं लिब्रे ऑफिस कैल्क में, तो यहाँ से कैल्क को ओपन कर लेते हैं और जब आप इसको अप्लाई करेंगे लिब्रे ऑफिस कैल्क में तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे हमने इस फार्मूले को यहाँ पर पेस्ट कर दिया है और इसका जो करेक्ट आंसर निकल के आया है वो 121 आ गया है। यानी कि यहाँ पर देखिए फार्मूला क्या लगा था, इक्वल सीलिंग 119,11 और इसका मान कितना आया 121 आ गया। यानी कि 121 ऐसी वो संख्या है 119 के बाद, जो कि 11 से पूर्णतः विभाजित है। और आज की इस क्लास को स्पॉन्सर किया था triple C exam Guru dot com ने। तो आप सभी triple C exam Guru dot com पर भी अपने मॉक टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ढेर सारे ऑनलाइन मॉक टेस्ट दिए गए हैं, इनकी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर भी यहाँ से पढ़ सकते हैं और उन्हें डाउनलोड भी कर सकते हैं। और इस वेबसाइट का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहाँ से आप विजिट कर सकते हैं। और आप सभी को बता दें, कल सुबह मॉर्निंग में भी क्लास आपको मिलने वाली है। तो सुबह मॉर्निंग की क्लास का समय आपका जो रहेगा वो सुबह सात पैंतालीस का रहेगा, यानी कि मॉर्निंग में सात पैंतालीस पर आप सभी को क्लास मिलेगी। सात पैंतालीस पर आपको क्लास मिलने वाली है सुबह, और वो एक रिवीजन क्लास होगी, तो सभी बच्चों को आना है वहाँ पर, ढेर सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। समय रहेगा सुबह सात पैंतालीस। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, thank you, good night to all, bye bye.